Good day to all of you. Class शुरू करने से पहले हम पिछली कक्षाओं का रिवीजन कर लेते हैं। कल की कक्षा में आपको जो सिखाया गया था, क्या वह आपको याद है या नहीं? पिछली कक्षा में फॉर्मेटिंग टूल बार के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा था, जैसे कि font name, font size, bold, italic और अंडरलाइन। क्या आप बता सकते हैं साफ्टवेयर क्या होता है? साफ्टवेयर एक ऐसा प्रोग्राम होता है जिसे हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से इंस्टॉल करके उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं राइटर के फाइल का दूसरा नाम क्या होता है और राइटर को कितने तरीके से ओपन कर सकते हैं? राइटर को टेक्स्ट डॉक्यूमेंट भी कहते हैं और इसे हम कई प्रकार से ओपन कर सकते हैं। फॉर्मेटिंग टूल क्या होता है? फॉर्मेटिंग टूल के मदद से हम टेक्स्ट की writing, size, bold, italic, underline, colour इत्यादि कर सकते हैं। टेक्स्ट बाउंड्री क्या होती है? टेक्स्ट बाउंड्री पेज के अंदर टाइप करने में हमारी मदद करता है। रूलर का उपयोग क्या होता है? रूलर से आप अपने पेज को या पेज के मार्जिन को सेट कर सकते हैं। यह दो प्रकार का होता है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। एरो की कितने हैं और उनका उपयोग क्या होता है? एरो की चार प्रकार की होती हैं और इनका उपयोग अपने कर्सर को एक जगह से दूसरे जगह पर लेके जाने के लिए करते हैं। अब आप कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फ़ाइल को ओपन करें। अगर राइटर की फ़ाइल को ओपन करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से ओपन करना सीखें। आज आप वीडियो को देखकर एक नए तरीके से फ़ाइल को ओपन करना सीखें। सबसे पहले आप डेस्कटॉप पर Open Office लिखे फाइल अथवा सिंबल को ढूंढना होगा, जैसे कि सामने वीडियो में दिखाया गया है। अब ऐसे ही सिंबल अपने डेस्कटॉप पर ढूंढें और उस पर अपने माउस या टचपैड के द्वारा पॉइंटर को लेकर जाएं और वहां पर लेफ्ट बटन से एक साथ में दो बार क्लिक करें। फिर आपके सामने दिखाए जा रहे वीडियो की तरह एक विंडो आ जाएगी। यहाँ पर Open Office के बहुत से कंपोनेंट्स दिखाई दे रहे होंगे। इस विंडो को आप क्विक स्टार्ट विंडो कहते हैं। यहाँ पर आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के लिए उस पर एक बार लेफ्ट बटन से क्लिक करें, जिससे कि आपकी Open Office Writer की फ़ाइल ओपन हो जाएगी।
आज की कक्षा में आप सभी फॉर्मेटिंग बार के बाकी भाग के बारे में सीखेंगे, जैसे कि अलाइनमेंट क्या होती है और ये कितने प्रकार की होती हैं, फॉन्ट कलर क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं, हाईलाइटिंग कलर क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं, बैकग्राउंड कलर क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं, और बुलेट्स और नंबरिंग का उपयोग कैसे और क्यों करते हैं। आइए सबसे पहले अलाइनमेंट के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि अलाइनमेंट क्या होता है और ये कितने प्रकार के होते हैं? अलाइनमेंट फॉर्मेटिंग का एक महत्वपूर्ण भाग है जिसके द्वारा लिखा हुआ टेक्स्ट या पैराग्राफ को अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। पेज में आप कहाँ से लिखना चाहते हैं उसे आप अलाइनमेंट के द्वारा सेट कर सकते हैं। मतलब अप, अपने लिखे हुए टेक्स्ट को पेज के लेफ्ट साइड करना चाहते हैं या राइट साइड में या फिर बीच में करना चाहते हैं तो अलाइनमेंट का उपयोग करेंगे। अलाइनमेंट चार प्रकार की होती हैं, left alignment, right alignment, centre alignment और जस्टिफाई अलाइनमेंट। आइए अब साथ में सीखें कि अलाइनमेंट का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले लेफ्ट अलाइनमेंट के बारे में सीखेंगे। लेफ्ट अलाइनमेंट का उपयोग अपने टेक्स्ट और पैराग्राफ को पेज के लेफ्ट साइड से टाइप करने के लिए उपयोग में लाते हैं। आपने जो टेक्स्ट और पैराग्राफ लिखा है वह लेफ्ट साइड में हो जाएगा, लेकिन राइटर की फाइल में लेफ्ट अलाइनमेंट पहले से ही सेलेक्ट होता है। आप कुछ भी टाइप करेंगे वह लेफ्ट साइड में लिखना शुरू होता है, जैसे आपका कर्सर हमेशा लेफ्ट साइड में ही होता है। इसकी shortcut command control plus L होती है। दिखाए जा रहे वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि लेफ्ट अलाइनमेंट कैसे करते हैं। अलाइनमेंट सेट करने के लिए आप टाइप करने से पहले या टाइप करने के बाद भी अलाइनमेंट कर सकते हैं। लेफ्ट अलाइनमेंट जो होता है बाय डिफॉल्ट आपके पेज में सेट होता है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप जब भी अपने राइटर के पेज को ओपन करेंगे और टाइप करना शुरू करेंगे तो वह लेफ्ट अलाइनमेंट में ही होगा। सेंटर अलाइनमेंट से आप अपने पैराग्राफ या टेक्स्ट को सेंटर यानी कि पेज के बीच में ला सकते हैं या बीच से टाइप करना शुरू कर सकते हैं। सेंटर अलाइनमेंट का उपयोग आप सभी हेडिंग या टाइटल लिखने के लिए भी कर सकते हैं। इसके लिए शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस ई होता है। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेंटर अलाइनमेंट से क्या होता है। जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे, आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अलाइनमेंट आप टाइप करने से पहले और टाइप करने के बाद भी कर सकते हैं। सेंटर अलाइनमेंट करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार के अंदर सेंटर अलाइनमेंट पर लेकर आए और क्लिक करें, जिससे कि आपका कर्सर राइटर के सीट के बीच में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप इसमें टाइप कर सकते हैं। आप जो भी टेक्स्ट टाइप करेंगे वो आपके राइटर के सीट पर बीच में आएगा। तो इस तरह से आप सेंटर अलाइनमेंट कर सकते हैं। राइट अलाइनमेंट से आप सभी अपने पैराग्राफ या टेक्स्ट को पेज के राइट साइड में ला सकते हैं। जब आप सभी राइट अलाइनमेंट को सेलेक्ट करेंगे तो पेज के राइट साइड से लिखना शुरू हो जाएगा या फिर जो लिखा है लेफ्ट साइड से राइट साइड में आ जाएगा। राइट अलाइनमेंट की shortcut command control plus R होती है। अलाइनमेंट का उपयोग आप सेलेक्ट करके और बिना सेलेक्ट करके भी कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि राइट अलाइनमेंट कैसे सेट करते हैं। राइट अलाइनमेंट सेट करने के लिए आप टाइप करने से पहले या टाइप करने के बाद भी राइट अलाइनमेंट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखें। जैसे कि अभी आपने लेफ्ट अलाइनमेंट किया, सेंटर अलाइनमेंट किया, अब आप सभी राइट अलाइनमेंट करेंगे। सेंटर अलाइनमेंट के बाद आपने एंटर बटन का उपयोग किया, उसके बाद अपने पॉइंटर को राइट अलाइनमेंट पे लेकर आए और उसके बाद अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि आपका कर्सर राइटर के सीट पे दाहिने साइड आ जाएगा। अब यहाँ पे आप टाइप करें तो देखें आप जो टाइप कर रहे हैं वो राइट से पीछे की तरफ जा रहा है। तो यह होता है आपका राइट अलाइनमेंट। इसके लिए आप shortcut command control plus R का उपयोग कर सकते हैं। जस्टिफाई अलाइनमेंट से आप सभी लाइन को एक जैसा कर सकते हैं। जस्टिफाई अलाइनमेंट सेलेक्ट करने से सभी लाइन एक बराबर हो जाएगी और सभी टेक्स्ट और पैराग्राफ पेज के लेफ्ट साइड में आ जाएगा। इसकी शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस जे होती है। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि जस्टिफाई अलाइनमेंट कैसे करते हैं। आप सभी अपने जो पेज पर टाइप किया उसे सेलेक्ट कर लें और उसके बाद अपने पॉइंटर को जस्टिफाई अलाइनमेंट जो कि वीडियो में दिखाया जा रहा है इसके ऊपर लेकर आए और अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि आपका टेक्स्ट जस्टिफाई हो जाएगा। अब आप इस पेज पर जो टेक्स्ट है उनको डिलीट करें।
सामने दिए गए पैराग्राफ को आप सभी जल्दी से टाइप करें और टाइप करने के बाद उस पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें, क्योंकि आप सभी इस पैराग्राफ पर फॉर्मेटिंग करेंगे। बुलेट्स एंड नंबरिंग एक ऐसा ऑप्शन है जिसे हम अपने इम्पोर्टेंट लाइन अथवा हेडिंग के साथ सिंबल और नंबर को इंसर्ट करते हैं। बुलेट्स के अंदर बहुत सारी अलग-अलग बुलेट्स होती हैं जो कि सिंबल की तरह होती हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि बुलेट्स और नंबरिंग को राइटर के पेज पर कैसे इंसर्ट करते हैं। जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे, आप अपने कर्सर या पॉइंटर को आपको जहां भी बुलेट्स और नंबरिंग इंसर्ट करना है वहां पर लेकर आएं और फिर टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें। उसके बाद आप फॉर्मेटिंग बार के अंदर यहाँ पर अपने पॉइंटर को लेकर आएं। यह बुलेट्स है, यहाँ से आप बुलेट्स को इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे बुलेट्स का टूल बार आ जाएगा। इसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स के बुलेट्स हैं जिन्हें आप इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बुलेट्स के टाइप ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको बुलेट सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे कि यहाँ पर अलग-अलग टाइप्स के बुलेट्स हैं, इनको किसी एक को सेलेक्ट करना है और उसके बाद ओके लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिससे कि वह बुलेट्स का डिज़ाइन इंसर्ट हो जाएगा। अब आप सभी नंबरिंग इंसर्ट करना सीखेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपका कर्सर दूसरी लाइन में है, यहाँ पे आपको नंबर इंसर्ट करना है तो आप नंबरिंग पे जाकर क्लिक कीजिए, नंबर इंसर्ट हो जाएगा और उसके बाद बुलेट्स एंड नंबरिंग का टूल बार आ जाएगा। यहाँ से आप नंबरिंग के अलग-अलग टाइप्स को ले सकते हैं। जैसे कि आपने बुलेट्स का अलग-अलग टाइप लिया था, उसके लिए आपको नंबरिंग टाइप पे क्लिक करना होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे क्लिक करके नंबरिंग के अलग-अलग डिज़ाइन ले सकते हैं, यहाँ से ग्राफिक्स को ले सकते हैं। उसके बाद आप कोई भी एक नंबरिंग का टाइप ले लीजिए, आपको जो भी इनमें से अच्छा लगे, और फिर ओके पे क्लिक कर दीजिए। तो इस तरह से आप बुलेट्स और नंबरिंग को इंसर्ट कर सकते हैं।
अब आपको अलग लाइन में एक और नंबरिंग चाहिए तो सिर्फ नंबरिंग पे जाकर क्लिक कर दीजिए, दूसरा नंबरिंग आ जाएगा या नंबर आ जाएगा। अगर आपको बुलेट्स चाहिए तो आप बुलेट्स पे जाके क्लिक कर दीजिए या सिर्फ एंटर बटन का उपयोग कीजिए, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। नेक्स्ट लाइन में आपका बुलेट्स आ जाएगा। अगर नंबरिंग के बाद आप नेक्स्ट लाइन में क्लिक कर रहे हैं तो नेक्स्ट लाइन में आपका नंबरिंग आ जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट, जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे। तो इस तरह से आप बुलेट्स एंड नंबरिंग का उपयोग कर सकते हैं। फ़ॉन्ट कलर टेक्स्ट के कलर को चेंज करने में आपकी मदद करता है। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि किसी लाइन अथवा पैराग्राफ के कलर कैसे चेंज करते हैं। सबसे पहले आप सभी इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के लिए आप सभी लेफ्ट हैंड से कंट्रोल के बटन को दबाकर रखें और राइट हैंड की एक फिंगर से ए को एक बार दबा दें और आपका पूरा पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाएगा। अब आप अपने पॉइंटर को फॉर्मेटिंग टूल बार के अंदर ए लिखे हुए ऑप्शन के बराबर में एक ड्रॉप डाउन आइकन पर एक बार क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा। इस बॉक्स में किसी भी एक कलर को अपने पॉइंटर की मदद से सेलेक्ट करेंगे तो आपके पूरे पैराग्राफ का वही कलर हो जाएगा जो आपने सेलेक्ट किया है। इसी प्रकार से आप चेंज किए हुए कलर को भी आप दोबारा से कर सकते हैं। आइए अब हाईलाइटिंग कलर के बारे में सीखते हैं। हाईलाइटिंग कलर का उपयोग आप पैराग्राफ अथवा लाइन के पीछे का कलर चेंज कर सकते हैं, ना कि टेक्स्ट का, क्योंकि हाईलाइटिंग कलर से आप सिर्फ और सिर्फ जहां तक आपके टेक्स्ट और पैराग्राफ हैं आप उसके पीछे का कलर चेंज कर सकते हैं, चाहे आपने स्पेस क्यों ना दिया हो। आइए अब वीडियो की मदद से हाईलाइटिंग करना सीखते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी लाइन अथवा पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग करने से पहले आपको उसे सेलेक्ट करना होता है। सेलेक्ट करने के लिए आप टचपैड या माउस या एरो कीज या शॉर्टकट कमांड से सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस ए का उपयोग करके सेलेक्ट करें। उसके बाद फॉर्मेटिंग टूल बार के अंदर ए बी लिखे हुए आइकन के ड्रॉप डाउन ऑप्शन पर माउस अथवा टचपैड के लेफ्ट बटन से क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स में आप किसी भी एक कलर को सेलेक्ट कर लेंगे तो आपका पैराग्राफ अथवा लाइन पर वही कलर हो जाएगा जिसे आपने सेलेक्ट किया था। हाईलाइटिंग कलर को भी आप बताए गए तरीके से हटा सकते हैं।
आइए अब बैक्ग्राउंड कलर को करना सीखते हैं। बैक्ग्राउंड कलर और हाईलाइटिंग कलर दोनों का उपयोग टेक्स्ट के पीछे का कलर चेंज करने के लिए किया जाता है, लेकिन दोनों में बहुत छोटा अंतर होता है, क्योंकि हाईलाइटिंग कलर से आपने जहां तक टेक्स्ट लिखे हुए हैं उसको सेलेक्ट करके उसके पीछे का कलर चेंज कर सकते हैं, लेकिन बैक्ग्राउंड कलर में आपके पेज के पूरे लाइन अथवा पैराग्राफ के पीछे कलर कर देगा। इसमें सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस कर्सर को वहां पर रखना होता है जहां आपको बैक्ग्राउंड कलर करना होता है। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि बैक्ग्राउंड कलर को चेंज कैसे करते हैं। सबसे पहले आप सभी अपने टेक्स्ट, लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद आप फॉर्मेटिंग बार के अंदर अपने कर्सर या पॉइंटर को लेकर आएं और यहाँ पे लेफ्ट बटन को क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे बहुत सारी कलर है, इनमें से कोई एक कलर को सेलेक्ट करें और देखें आपके लाइन जो आपने टेक्स्ट टाइप किया है उसके पीछे का कलर चेंज हो गया है। तो इस तरह से आप बैक्ग्राउंड के कलर को चेंज कर सकते हैं। अब आप सब अपनी फाइल को क्लोज करें, क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। सभी अपने कर्सर को पेज के दाहिने साइड कोने में क्रॉस के बटन पर लेकर जाएं और वहां अपने माउस या टचपैड के लेफ्ट बटन को दबा दें। आपकी स्क्रीन पर एक बॉक्स आ जाएगा जिस पर तीन ऑप्शन दिए गए होंगे, सेव, डिस्कार्ड और कैंसिल। क्योंकि हमें इस फाइल को सेव नहीं करना है, इसलिए हमें डिस्कार्ड वाले बटन पर क्लिक करें, जिससे फाइल क्लोज हो जाएगी। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। अगर कंप्यूटर को शट डाउन करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब सीखते हैं कि हम कंप्यूटर को शट डाउन कैसे करते हैं। आप सभी अपने पॉइंटर को स्टार्ट बटन पर लेकर आएं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को एक बार क्लिक करें। अब इस बॉक्स के अंदर आपको शट डाउन लिखे हुए ऑप्शन को ढूंढना है और वहां पे अपने पॉइंटर को लेकर जाना है। इस शट डाउन ऑप्शन पे पॉइंटर रखने के बाद अपने टचपैड या माउस का लेफ्ट बटन क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा, यानी कि बंद हो जाएगा।
आज की कक्षा में आपने फोर्मेटिंग टूल बार के अंदर पैराग्राफ को हाईलाइटिंग करना, बैक्ग्राउंड कलर करना, राइटिंग के कलर को चेंज करना, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, अलाइनमेंट और बुलेट्स एंड नंबरिंग के बारे में सीखा।